हलो गाइस यह है 26-25 इंच का वाल माउंट जो की एमाज़ून से बुलाया है अगर आप लोगों को बुलाना है तो इसका लिंक है और इसको हम एमाई की 40 इंच की टीवी के लिए बुलाया है इसके पीछे होता है पास में आप यह दिये हैं आप वाल मांट करने के एक दो तीन और चार कि इसके साथ ही आते हैं कि यह जो है इसको बॉल पर ठोकना पड़ता है यहां पर ऐसा है यहां खिले माज़ो यहां यहां और इसके बाद यह जो रहता है यह ऐसा लगता है कि अपने टीवी के इसाथ इसको एंजरेटी कर सकते हैं कि यह यहां लगेंगा है यह देखो एक स्कुरियान लगा दो यहां लगा दो कि और एक यहां कि और इसके बाद आप लुग लगाते हैं फिर उसके बाद आपको रिखाते हैं जो भी स्कुरियान इसमें करसा जाए वाल आपको लेना है यह सारे यह वाल मांट के साथ ही आए इसकूरूं प्लास्टिक की दी एन है फोड़े से स्टेंड को और टीवी से दूर रखने के लिए जहां इसकूरू को साएंगा वहां रखो यह और उसके उपर यह रखो फिर उसके उपर एक यह वाईसर रखना है और जो भी स्कूरू जहां पर भी बराबर कसा जाए चूटा बड़ा प्लास्टिक के लिए लंबे यहां थोड़ा अंदर है कसने आला तो उसके उपर यह रखेंगे तो और जादे हो जाएंगे तो यह बड़े वाले लिए लग से हमने और उसके उपर फिर ऐसा रखना इसको कि एक वाइसर लिए ऐसे चारों तरफ यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर कस्लों कि यहां करो कि यह लगाने से यह वाल माउंट है टीवी से दूर रहेंगा वजह से बन कभी निकालते हैं तो इससे स्क्रेच भी नहीं होगी टीवी में ऐसे ऐसे हिलने के खारण नहीं तो यह घसा कि इसकरच जाती है प्लास्टिक पर ताव तो आप सारी इस्प्रू कस ले थे इसके उपर और पिर आपको बताते हैं कैसे पर तो आप नहीं देखो यह कस लिए चारों इदर यह नड़ है थोड़े से लम्बे लिए इसलिए अच्छे से हो गया है अब इसको दिवाल के ठोकते हैं यह जो बारीक वाली स्कूरू दीए है छोटे यह इसको यहां पखते हैं यह स्टेंड यह से बहार नहीं आने को ना इसलिए इसको नीचे से हलका सा लगा के रखना है जब वाल पर मॉंट हो जाएंगे तो इसको अच्छे से पेच कर डालना है और इसको धीरे-दीरे कस देना है तो उसके कारण यह इसा बाहर नहीं आएग एक यहां पर लगेंगा एक यहां पर लगेंगा याला इसको यह बड़े-अले खिले से इसको और और जब होतना है यह देखो इतनी विभारी टीवी हो कभी नी गिरिए दिवाल से अन्हेर हो को म hesitant के изучी हो इसक्राओ कर देखो और में भीमेंव लगेंगा विफद्म यह वीडियो बसंद आया तो लाइक और सेज़ कर दिया है